The first word is fortunate. Fortunate का मतलब होता है भाग्यशाली। नो नो का मतलब होता है जानना। एग्री एग्री का मतलब होता है मान लेना। बाईस बाईस का मतलब होता है बुद्धिमान। ऑलवेज ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा। ऑलरेडी ऑलरेडी का मतलब होता है पहले से। एक्चुअली एक्चुअली का मतलब होता है वास्तव में। अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव का मतलब होता है आकर्षक। बर्डन बर्डन का मतलब होता है बोझ। डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन का मतलब होता है मंजिल। ब्लेम ब्लेम का मतलब होता है आरोप लगाना। एनी हाउ एनी हाउ का मतलब होता है किसी भी तरह। स्किप स्किप का मतलब होता है छोड़ना। विजडम विजडम का मतलब होता है बुद्धि। फिनिश फिनिश का मतलब होता है समाप्त करना। आइडिया आइडिया का मतलब होता है विचार। रीच रीच का मतलब होता है पहुंचना। अपोजिट अपोजिट का मतलब होता है उल्टा। स्पेंड स्पेंड का मतलब होता है खर्च करना। फॉरगिव फॉरगिव का मतलब होता है माफ़ करना। अगेन अगेन का मतलब होता है फिर से। डिस्प्यूट डिस्प्यूट का मतलब होता है विवाद। हार्डली हार्डली का मतलब होता है मुश्किल से। प्रोवोक प्रोवोक का मतलब होता है उकसाना। लिसन लिसन का मतलब होता है सुनना। बेट बेट का मतलब होता है प्रतीक्षा करना। रिप्लाई रिप्लाई का मतलब होता है जवाब देना। इनफ इनफ का मतलब होता है पर्याप्त। रिमाइंड रिमाइंड का मतलब होता है याद दिलाना। कंप्लीट कंप्लीट का मतलब होता है पूरा करना। जस्ट जस्ट का मतलब होता है अभी। ऑब्टेन ऑब्टेन का मतलब होता है प्राप्त करना। समहाउ समहाउ का मतलब होता है किसी तरह। एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट का मतलब होता है अपेक्षा करना। स्टिल स्टिल का मतलब होता है अभी तक। विश विश का मतलब होता है इच्छा। हेजिटेट हेजिटेट का मतलब होता है संकोच करना। एडमायर एडमायर का मतलब होता है तारीफ़ करना। डिपेंड डिपेंड का मतलब होता है निर्भर होना। टॉलरेट टॉलरेट का मतलब होता है सहन करना। ड्यू टू ड्यू टू का मतलब होता है के कारण। गिव अप गिव अप का मतलब होता है हार मान लेना। टफ टफ का मतलब होता है कठिन। प्राइस प्राइस का मतलब होता है कीमत।
ग्रीड ग्रीड का मतलब होता है लालच। ग्रीडी ग्रीडी का मतलब होता है लालची। रिवेंज रिवेंज का मतलब होता है बदला। स्पॉइल स्पॉइल का मतलब होता है खराब करना। पर्टिकुलर पर्टिकुलर का मतलब होता है खास। नीड नीड का मतलब होता है आवश्यकता। इंटरफेयर इंटरफेयर का मतलब होता है दखल देना। ऑनेस्ट ऑनेस्ट का मतलब होता है ईमानदार। वॉयलेंस वॉयलेंस का मतलब होता है हिंसा। Will power will power का मतलब होता है इच्छा शक्ति। प्रोवाइड प्रोवाइड का मतलब होता है प्रदान करना। ट्राई ट्राई का मतलब होता है कोशिश करना। डेवलपमेंट डेवलपमेंट का मतलब होता है विकास। कंपलसरी कंपलसरी का मतलब होता है आवश्यक। बॉदर बॉदर का मतलब होता है परेशान करना। एनदर एनदर का मतलब होता है दूसरा कोई। टिल नाउ टिल नाउ का मतलब होता है अब तक। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग। ऑप्शन ऑप्शन का मतलब होता है विकल्प। चूज़ चूज़ का मतलब होता है चुनना। विक्टिम विक्टिम का मतलब होता है शिकार होना। बॉयकॉट बॉयकॉट का मतलब होता है बहिष्कार करना। ब्रिंग ब्रिंग का मतलब होता है लाना। ईगो ईगो का मतलब होता है अहंकार। टुगेदर टुगेदर का मतलब होता है एक साथ। सिमिलर सिमिलर का मतलब होता है समान। ब्लेस ब्लेस का मतलब होता है आशीर्वाद देना। अप्रूव अप्रूव का मतलब होता है मंजूरी देना। ड्यूरिंग ड्यूरिंग का मतलब होता है के दौरान। करप्शन करप्शन का मतलब होता है भ्रष्टाचार। प्रॉपरली प्रॉपरली का मतलब होता है सही ढंग से। सून सून का मतलब होता है जल्द ही। स्लोली स्लोली का मतलब होता है धीरे से। रेमेडी रेमेडी का मतलब होता है उपचार। समटाइम समटाइम का मतलब होता है कभी कभी। देयरफोर देयरफोर का मतलब होता है इसलिए। एनीवन एनीवन का मतलब होता है कोई भी। नो वन नो वन का मतलब होता है कोई नहीं। यूजुअली यूजुअली का मतलब होता है आम तौर पर। हाउएवर हाउएवर का मतलब होता है हालांकि। रादर रादर का मतलब होता है के बजाय। रिस्की रिस्की का मतलब होता है खतरे वाला। नर्वस नर्वस का मतलब होता है घबराहट। डिफीट डिफीट का मतलब होता है हराना। सोसाइटी सोसाइटी का मतलब होता है समाज। वाइल वाइल का मतलब होता है जबकि।
फील, फील का मतलब होता है महसूस करना। फॉरबिड, फॉरबिड का मतलब होता है मना करना। डिपॉजिट, डिपॉजिट का मतलब होता है जमा करना। एम्प्टी, एम्प्टी का मतलब होता है खाली। कॉज, कॉज का मतलब होता है कारण। एबल, एबल का मतलब होता है योग्य। होली, होली का मतलब होता है पवित्र। बिकॉज, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि। रेंट, रेंट का मतलब होता है किराया। इनसाइड, इनसाइड का मतलब होता है के अंदर। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस का मतलब होता है अभ्यास। अंटिल, अंटिल का मतलब होता है जब तक।